तो हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बॉलीवुड अभिनेता vivek oberoi का घर दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों vivek oberoi मुंबई के जिस लोकेशन पे रहते हैं ना, वहां पे ही गोविंदा जी का घर है और गोविंदा जी के घर के जस्ट बगल में vivek oberoi का भी घर है। और दोस्तों ये मुंबई का सबसे पॉश एरिया माना जाता है। घर की प्राइस क्या है, क्या लोकेशन है, उनका घर कैसा दिखता है और उनके लाइफ से जुड़े कुछ अननोन फैक्ट्स के बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों एक प्यारा सा कमेंट भी कर दे। तो चलिए दोस्तों फटाक से शुरू करते हैं।
दोस्तों ये देखिए, ये सामने जो आपको घर दिख रहा है ना, मैं जूम करके दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ गेट पे है सुरेश ओबराय। सुरेश ओबराय दोस्तों जो कि vivek oberoi के पिता हैं और सुरेश ओबराय भी जो है अभिनेता रह चुके हैं। और ये उनका घर है दोस्तों, वाइट कलर का है, पूरा बंगला आलीशान बंगला है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब मैं वीडियो बनाने गया था तो अभी घर में जो है कुछ मरम्मत वगैरह सब काम चल रहा था, इस वजह से बांस वांस लगा हुआ मिलेगा। बाकी ये रोड है दोस्तों, ये रोड आप देख सकते हैं। और ये, ये वाला जो घर दिख रहा है ना, ये दोस्तों गोविंदा का घर है। ये देखिए, ये जो दिख रहा है ना, गोविंदा का घर है और गोविंदा के घर के जस्ट बगल में ही vivek oberoi का घर है। अब मैं आपको दोस्तों इनके घर का लोकेशन बता देता हूँ। तो दोस्तों इनका घर जो है मुंबई के सबसे पॉश एरिया में यानी जुहू में स्थित है। और जुहू एक ऐसा एरिया है जहाँ पे बॉलीवुड के करीब आप बोलेंगे तो ज़्यादातर सेलिब्रिटी लोग रहते हैं। और दोस्तों जुहू के गोल्डन बीच पे जो है इनका घर है और वही गोल्डन बीच जहाँ पे ये बॉलीवुड के सबसे फेमस अभिनेताओं में से एक गोविंदा भी रहते हैं। और गोविंदा का घर के ऊपर जो है पहले मैं वीडियो बना चुका हूँ और अभी मैं आपको जो vivek oberoi का घर दिखा रहा हूँ, ये दोस्तों देख सकते हैं, ये बहुत ही आलीशान बंगला है और काफ़ी पुराना बंगला है। मतलब आप समझ जाइए कि ये बंगला जो है सुरेश ओबराय ने खरीदा था। फिलहाल दोस्तों अगर बात करेंगे तो अभी इस बंगले में काम चल रहा है, इस वजह से इसके सामने वाले बिल्डिंग में एक अपार्टमेंट जो है vivek oberoi ने अपनी वाइफ के साथ खरीदा हुआ है। अभी दोस्तों vivek oberoi उस घर में रहते हैं और जब मैं वीडियो बनाने गया था तब उनके पिता से जो है मेरी मुलाकात हुई थी। मैं उनके पिता को देखा था उस बिल्डिंग से निकल कर फिर काम देखने के लिए इधर आए थे सुरेश ओबराय जी। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, इनकी अगर बंगले की बात करेंगे तो इनका बंगला जो है टोटल तीन फ्लोर का है और वाइट कलर से पूरा जो है कलर किया गया है। और ज़्यादातर देखेंगे तो कांच का इस्तेमाल किया गया है यहाँ पे। ये देखिए पूरा जो आपको कांच ही कांच दिखेगा साइड से। और एक बड़ा सा गेट है, ये गेट आपको दिख रहा होगा, लकड़ी कलर से जो है पेंट किया गया है। और गेट पे दोस्तों सुरेश ओबराय लिखा हुआ आपको नज़र आ जाएगा, जो कि दोस्तों मुंबई के जुहू के गोल्डन बीच पे स्थित है। यहाँ दोस्तों देखिए ये इनका बंगला है और इनके बंगले के सामने बहुत सारे पेड़ आपको नज़र आ जाएंगे। इस वजह से दोस्तों यहाँ पे पूरी तरह से जो है बंगला अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है।
दोस्तों vivek oberoi का जन्म 3 सितंबर 1976 को हैदराबाद में हुआ था। उनके पिता का नाम सुरेश ओबराय है, जो कि बॉलीवुड के वेटरन अभिनेता हैं। उनकी मां का नाम यशोधरा ओबराय है। दोस्तों vivek oberoi ने अपनी शुरुआती पढ़ाई हैदराबाद पब्लिक स्कूल हैदराबाद से की है। उसके बाद वो अपनी आगे की पढ़ाई के लिए अजमेर चले गए। फिल्मी परिवार से रिश्ता होने की वजह से उन्हें भी एक्टिंग में दिलचस्पी थी, जिसके लिए अभिनय की बारीकियां सीखने के लिए वो जो है न्यूयॉर्क चले गए। दोस्तों vivek oberoi की शादी प्रियंका आलवा से हुई है। वो कर्नाटक के मंत्री जीवराज आलवा की बेटी हैं।
उनके दो बच्चे हैं, एक बेटा विमान ओबराय और बेटी अमाया ओबराय। vivek oberoi के फिल्मी करियर की बात की जाए तो vivek oberoi ने रामगोपाल वर्मा की फिल्म कंपनी से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की थी। इस फिल्म में उनके साथ अजय देवगन भी नजर आए थे। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त कमाई की। विवेक को इस फिल्म के लिए फिल्म फेयर के सर्वश्रेष्ठ नवोदित अभिनेता के पुरस्कार से नवाजा गया था। उसके बाद उन्हें रोड, डीएम जैसी फिल्मों में अभिनय करने का मौका मिला। वर्ष 2002 में vivek oberoi साद अली निर्देशित फिल्म साथिया में रानी मुखर्जी के ऑपोजिट नजर आए थे। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी अच्छी कमाई की थी। इसके बाद अपनी उनकी कॉमेडी फिल्म मस्ती भी बॉक्स ऑफिस पर बेहद सफल साबित हुई थी। इसके बाद vivek oberoi ने युवा और द कृष्णा जैसी फिल्में की, जो दर्शकों को कुछ खास अपनी ओर आकर्षित नहीं कर पाई। वर्ष 2006 में vivek oberoi ओमकारा में केसु के भूमिका में नजर आए। इस फिल्म में उनका अभिनय बेहद ही बेहतरीन था। आलोचकों ने भी उनके अभिनय की बेहद प्रशंसा की। उसके बाद वह एक सच्ची घटना पर आधारित फिल्म शूट आउट एट लोखंडवाला में एक गैंगस्टर की भूमिका में नजर आए थे। इस फिल्म में उन्होंने अपने अभिनय का उम्दा प्रदर्शन किया। साल 2013 में vivek oberoi ने फिल्म क्रिस थ्री में बेहतरीन अभिनय से दर्शकों और आलोचकों को अपना दीवाना बना लिया। दोस्तों, फिल्म हम दिल दे चुके सनम के सेट पे vivek oberoi की मुलाकात ऐश्वर्या राय और सलमान खान से हुई, जिसके बाद विवेक और ऐश्वर्या की नज़दीकियां बढ़ने लगी। सलमान से ब्रेकअप से दुखी ऐश्वर्या के लिए उस समय विवेक सहारा बने और फिर दोनों के अफेयर की खबरें ने जोर पकड़ लिया। हालांकि इस वजह से अभिनेता का पूरा जो बॉलीवुड करियर है वो बर्बाद हो गया। कुछ समय बाद ऐश्वर्या और विवेक का यह रिश्ता अचानक ही खत्म हो गया, लेकिन अभिनेत्री ने कभी भी इस बात को स्वीकार नहीं किया कि वो vivek oberoi के साथ रिलेशनशिप में थी। ऐश्वर्या संग अपने रिश्ते के दौरान विवेक ने यह भी खुलासा किया था कि अभिनेता सलमान खान ने उन्हें जान से मारने की धमकी दी थी और उस वक्त जो है vivek oberoi ने मीडिया वाले को बुला के और बताया था कि सलमान खान उसे जो है इकतालीस बार कॉल किए और कॉल करके ये बोले कि जान से मार दूंगा और तुम्हारा फिल्मी करियर जो है वो पूरी तरीके से ख़त्म कर दूंगा। ऐश्वर्या संग खत्म हुए अपने रिश्ते के बाद vivek oberoi का नाम किसी भी अभिनेत्री से नहीं जुड़ा, यहाँ तक कि वो इंडस्ट्री से जो है गायब हो गए। इसके बाद साल 2010 में उन्होंने कर्नाटक के पूर्व मंत्री जीवराज आलवा की बेटी प्रियंका आलवा से अरेंज मैरिज की। इन दिनों अभिनेता vivek oberoi अपनी पत्नी और अपने बेटे और बेटी के साथ एक खुशहाल जीवन बिता रहे हैं। vivek oberoi आखिरी बार फिल्म नरेंद्र मोदी में प्रधानमंत्री मोदी के किरदार में नजर आए थे। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ यह वीडियो या जानकारी आपको पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।